ममत्व से परिपूर्ण है, शक्त है, सशक्त है और सबसे अहम बात श्री राम लला की भक्त है। श्री राम लला के मंदिर का सपना सजोया और सबसे बड़ी बात इसमें अपना सबसे बड़ा योगदान दिया। जी हां, हम बात कर रहे हैं Sadhvi Rithambara की, जो इस वक्त News24 पर मौजूद हैं एक्सक्लूसिवली हमसे बात करने के लिए। बहुत बहुत स्वागत है दीदी माँ, आपने अपना समय निकाला जबकि इस वक्त बहुत व्यस्तता है, लेकिन सपना अब पूरा हो गया।
धन्यवाद। हाँ पल्लवी, सपना जो है वो पूरा हो गया। कार सेवकों के परिश्रम ने, संतों के आशीर्वाद ने, और हमारी ये जो भगवती भारत भूमि है ना, ये चिन्मयी सत्ता है। जब उनकी संतानें आर्तनाद करती हैं, हृदय से पुकारती हैं, तो वो भगवती स्वयं जागृत होकर सामर्थ्यवान अपनी संतानों को बना देती हैं। श्री राम जन्मभूमि के लिए सपना भी लिया गया, सपने को पूरा करने के लिए संकल्प भी लिया गया, संकल्प को पूरा करने के लिए प्राणपन से संपूर्ण अपने 100% जिसको कहते हैं वो अर्पित किया गया, और फिर कोटि कोटि हृदयों का आर्तनाद सुन लिया प्रभु ने, और हम सबके संकल्पों की पूर्ति 22 जनवरी को हो रही है।
आप भूमि पूजन में मौजूद थी, आप अब प्राण प्रतिष्ठा जब होने जा रही है उसमें भी मौजूद होंगी। कैसी अनुभूति होती है जब ये सपना पूरा हो रहा है?
पल्लवी, जो ना, अ, अ, जब आपके जीवन का कोई एक लक्ष्य बन जाता है, एक लक्ष्य एक जीवन है ना, तो फिर आप समझ सकते हो कि उस लक्ष्य के लिए हर पल हर क्षण आपका चिंतन चलता है कि राम जी का मंदिर बने, राम जी का मंदिर बने। और सबसे बड़ी बात है कि राम जी के मंदिर के बनने की प्रक्रिया में पूरा भारत राममय हो जाए, और हम सब वो राम राज्य की जो कल्पना करके बहुत बहुत युगों युगों से प्रतीक्षा कर रहे हैं, वो प्रतीक्षा आपको तो पता है प्रतीक्षा कैसी अधीर होती है, प्रतीक्षा कैसी व्याकुल कर देती है, लेकिन प्रतीक्षा में वही होता है जिसकी हम प्रतीक्षा कर रहे होते हैं। तो आपको तो पता है अहल्या की भी प्रतीक्षा थी, शबरी की भी प्रतीक्षा थी, सुतीक्ष्ण की भी प्रतीक्षा थी, और वो प्रतीक्षा कभी-कभी हमारे धैर्य की परीक्षा बन जाती है। और फिर उन सारी अग्नि परीक्षाओं से गुजर कर जब आप अपने प्रतीक्षित को, अभीष्ट को प्राप्त कर लेते हैं, तो वो प्रसन्नता अनिर्वचनीय होती है पल्लवी, उसके लिए शब्द नहीं होते। वैसे कहा जाता है कि शब्द ब्रह्म है, पर ब्रह्म शब्द की सामर्थ्य से परे है इस आनंद को व्यक्त कर पाना।
बिल्कुल, और शायद ये दृश्य अयोध्या ही नहीं पूरे देश के अलग-अलग भागों से दिख भी रही है। जैसा आप कह रही हैं कि कई बार शब्दों में बयां नहीं किया जा सकता है, लेकिन फिर से हम चलते हैं कई साल पीछे। 26 साल की वो लड़की रामलला के लिए, श्री राम के लिए लड़ी, योद्धा की तरह लड़ी और कई तरह की कठिनाइयों का सामना किया, कई तरह की परेशानियां सामने आई। क्या सबसे बड़ी चुनौती उस वक्त थी जो आज भी आपको याद आती है और कचोटता है?
असल में पल्लवी क्या है कि भारत के जनमानस ने सदियों तक अपनी भावनाओं को, अपनी, अपने भावों को कुचला जाता देखा। स्वाभिमान हो, आस्थाएं हों, श्रद्धाएं हों, हमारे आराध्यों के मंदिर हों, उन पर कुठाराघात हुए, उनको मिट्टी में मिलाने का प्रयत्न हुआ। हमारे धर्म पर, हमारी पुत्रियों पर, हमारी परंपरा और हमारी मान्यता पर युगों तक ये जो संकट के बादल मंडराते रहे। लेकिन एक वो अंदर दृढ़ता थी समाज के अंदर कि हमें हमारी अपनी पहचान के साथ जीना है, भले ही हमें उसकी कोई भी कीमत चुकानी पड़े। तो इस लंबे काल से कभी-कभी ऐसा होता है कि जैसे आशा जो है ना, वो नैराश्य में बदलती है। उस समय भारतीय जनमानस के हृदय में इस संकल्प का बीज डालना कि नहीं राम मंदिर बन सकता है और राम मंदिर बनाना चाहिए, तो वो प्रारंभ था। प्रारंभ तो आप जानती हैं, गोमुख की गंगा कितनी छोटी सी बूंदें, तो हम सब लोग गली गली गांव गांव किसी चबूतरे पे खड़े होकर, किसी दुकान के सामने खड़े होकर, किसी चौराहे पे खड़े होकर जय श्री राम जय श्री राम का नारा लगा रहे हैं। कुछ कुछ लोग इकट्ठे हो रहे हैं, बस सुन रहे हैं एकदम स्थित प्रज्ञ जैसे। अब उन, उनके हृदयों में वो चिंगारी डालनी थी कि वो ज्वाला बने, संकल्प की ज्वाला बने, उनके अंदर ये भाव जागृत हो कि हम राम के हैं और राम के लिए हमें कार्य करना है। तो चुनौतियां आपने पूछी, चुनौतियां तो बहुत थी, क्योंकि राजनीतिक प्रतिकूलताएं थी। राम जी के लिए, हिंदू समाज की भावना के लिए तो कोई समर्पित दिखता ही नहीं था। वोट बैंक की राजनीति सर चढ़ के नाच रही थी और सबको यही दिखता था कि भाई ये इसकी क्या जरूरत है, अभी भी तो ऐसा ही है, अभी तक चला ऐसे ही चलता रहेगा। इस तरह के भावों में से समाज के चित्त को संकल्पवान बनाना था। लेकिन आप देखो कि वो उसके लिए मैं समझती हूँ ऐसा ही था जैसे दिया तैयार है, घी है, बाती है, बस थोड़ी सी एक संकल्प की चिंगारी चाहिए और दीप जगरमगर करने लग जाएंगे।
जी, चूंकि अब राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है, सपना पूरा होने जा रहा है, ऐसे में हर आदमी की एक चेष्टा होती है कि वो श्रेय उसका ले। आप किसको मानती हैं कि राम मंदिर के लिए वो व्यक्ति सबसे ज़्यादा उसको कहा जाए कि उसके खाते में ये श्रेष्ठता या श्रेय जाना चाहिए।
देखिए, जब जन्मभूमि का आंदोलन प्रारंभ हुआ पल्लवी, तो ना वो समग्र सामूहिक सारे समर्पित लोगों का संकल्प था। कोई भी एक नेतृत्व तो हम निश्चित करते ही हैं ना, अपना मुखिया तो बनाते ही हैं। तो विश्व हिंदू परिषद के मार्गदर्शक मंडल के सभी संतों ने मिलकर जब निर्णय किया और हमारा नेतृत्व माननीय अशोक सिंघल जी ने किया, वो ऐसा नेतृत्व था पल्लवी कि वो जब पत्थर बरस रहे थे, नहीं, नहीं तो हम देखते हैं कि कार्यकर्ता मार खा रहे होते हैं, नेता सुरक्षित होते हैं, लेकिन माननीय अशोक जी के सिर पर आके पत्थर लगा और रक्त रंजित उनका माथा, उन्होंने अपने माथे पे तौलिया लगाया, लेकिन एक कदम भी पीछे नहीं हटाया। माननीय अशोक सिंघल जी, उनको बल था उनके तप का, उनको बल था संतों के आशीर्वाद का। और विरक्त शिरोमणि पूज्य स्वामी वामदेव जी महाराज, मेरे गुरुदेव युग पुरुष स्वामी परमानंद जी महाराज, दिगंबर अखाड़ा के पूज्य रामचंद्र परमहंस जी महाराज, छोटी छावनी के महंत नृत्य गोपाल दास जी महाराज, और अभी उत्तर प्रदेश जिस यशस्वी मुख्यमंत्री को प्राप्त किए हुए हैं उनके गुरुदेव महंत अवैद्यनाथ जी महाराज, विष्णु हरि डालमिया जी, आचार्य गिरिराज किशोर जी, ये तो वो नाम है मैं गिना रही हूँ, लेकिन कोटि कोटि वो प्रचारक जो विश्व हिंदू परिषद के माध्यम से जिन्होंने पूरे भारत में जनशक्ति को, जन चेतना को जागृत किया। फिर भारतीय जनता पार्टी का वो नेतृत्व जो इस भाव के साथ आए, राम रथ यात्रा लेके श्री लाल कृष्ण आडवाणी जी निकले। फिर कल्याण सिंह जी जो जिन्होंने कहा मैं हजार सत्ताएं न्यौछावर कर दूंगा जन्मभूमि पर, विजया राजे सिंधिया जी और वो हमारी आदरणीय उमा भारती जी, सारे लोग इस कार्य को समर्पित हुए। बजरंग दल का बजरंग भाव, दुर्गा वाहिनी का दुर्गा स्वरूप, विश्व हिंदू परिषद का विराट संसार श्री राम जन्मभूमि के लिए समर्पित हुआ। तो ये श्रेय सामूहिक होगा, ये श्रेय समग्र होगा और ये श्रेय लेने की साधना नहीं है पल्लवी, ये तो श्री राम की कृपा है कि उन्होंने हम सबका चुनाव किया और हम इस आंदोलन में किंचित मात्र, पल्लवी मुझे याद आ गया, राम सेतु बांधा जा रहा था, है ना, तो वहां पे हनुमान थे, नील अंगद और नल जैसे वीर योद्धा बड़े बड़े, और एक नन्ही सी गिलहरी वो क्या कर रही है, पानी में भीग के और बालू के कण अपने शरीर पे लपेट रही है और सेतु पे डाल रही है। तो हनुमान जी ने कहा कि गिलहरी दब जाएगी योद्धाओं के पैरों के नीचे। तो गिलहरी ने कहा क्यों, तुम्हें अपने बल पे बड़ा गौरव है, मुझे नन्ना सा बनाया है तो मेरा प्रयत्न भी तो नन्ना ही होगा। और श्री राम उन योद्धाओं के बीच में उस नन्ही गिलहरी के परिश्रम को देख रहे थे। इंगित किया उन्होंने करुणा वरुणालय ने और गिलहरी को अपने पास बुलाया, अपने हाथ पे रखा और करुणा वरुणालय श्री राम स्नेह और वत्सलता से उनके शरीर पे हाथ फेरा। आज भी सनातनी जगत मानता है कि गिलहरी के शरीर की वो लकीरें लकीरें नहीं है, वो श्री राम की उंगलियों के आशीर्वाद के निशान है। तो मैं समझती हूँ भगवान को हम चुने बड़ी बात नहीं है, पर भगवान हमें चुन लें ये बहुत बड़ी बात है। इसलिए हम सबका किंचित मात्र निमित्त एकम, हम, हम कौन सी सामर्थ्य रख सकते हैं? श्रेय कैसे कोई कह सकता है कि मुझे मिला? क्योंकि जब, अ, 6 दिसंबर का समय था तो बहुत सारे लोगों को तो ये भी लगा कि ये क्या हुआ, लेकिन वो योजना तो ना व्यक्ति की थी ना संगठन की, वो तो नियति और नियंता की योजना थी और हम सब, हम सब साक्षी थे उसके।
भावुक हो रही हैं आप।
क्योंकि पल्लवी, मैं राजनीति की बात अलग है, जिन्होंने विरोध किया उन्होंने हानियां पाई और जिन्होंने पक्ष लिया उन्होंने सत्ताओं के लाभ पाए हैं। लेकिन मैं भावुक हो रही हूं कि उन कार सेवकों को श्रेय होगा ना जिनके रक्त से सरयू का जल लाल हुआ, उन माताओं को श्रेय मिलना चाहिए ना जिन्होंने अपने आंगन को सूना कर दिया, अपने दो दो पुत्र जन्मभूमि के लिए अर्पित किए। उन बहनों को श्रेय जाना चाहिए ना जो प्रतीक्षा करती रही, लेकिन अब वो कलाइयां नहीं है जिन पे उनको राखी बांधनी है। उन माताओं को, उन स्त्रियों को श्रेय मिलना चाहिए ना जिन्होंने अपनी मांग को सिंदूर से खाली कर दिया। इसलिए श्रेय उनका है जिनका बलिदान है, श्रेय उनका है जिन्होंने तप किया, श्रेय उनका है जो इस सपने को लेके इस जगत से प्रयाण कर गए। इसलिए राजनीति के वितंडावाद की बात तो मैं नहीं करूंगी पल्लवी, लेकिन भारती, मां भारती जानती है, आकाश जानता है, सरयू के तट जानते हैं, अयोध्या की नगरी जानती है और श्री राम जानते हैं कि कौन थे वो जो मन और चित्त और शरीर से, तन मन धन से इस कार्य को समर्पित हुए।
जी, इस बीच चूंकि आपने बहुत सारी बातें कही हैं, बहुत सारे सनातन धर्म को लेकर जिस तरीके से आपने कहा, कई लोग इस पर प्रश्न भी उठाते हैं और यहाँ तक कह देते हैं कि हिंदू धर्म ढोंग है।
अब उनकी क्या बात करनी है, जो, जो धर्म को ही नहीं मानता तो उसे धर्म को ढोंग कहने का भी कोई अधिकार नहीं है। धर्म नहीं है तो फिर पल्लवी हम मनुष्य भी नहीं है, क्योंकि जन्मना तो सब पशु ही होते हैं। इसलिए तो कोई नन्हा बच्चा भेड़ियों में पलता है तो वो भेड़ियों जैसा ही व्यवहार करने लग जाता है। मनुष्य को मनुष्य बनाया ही धर्म ने है और धर्म कर्तव्य है पल्लवी। धर्म धरती के प्रति, पृथ्वी के प्रति, और इसीलिए धर्म की ही दी हुई व्यवस्था के कारण हम सर्वे भवन्तु सुखिना की भावना में और वसुधैव कुटुंबकम की भावना से अप्लावित होते हैं। हम्म। अगर धर्म नहीं है तो पति और पत्नी शाश्वत एक दूसरे के प्रति विश्वास से भर नहीं सकते। अगर धर्म नहीं है ना पल्लवी, तो तरुण पुत्र और पुत्रियां वो भाई बहन नहीं हो सकते। धर्म ने ही भाई बहन की व्यवस्था दी है। पिता ने हमें नहीं पता उनसे जन्मे हैं, माता ने दावा किया है कि ये तेरा पिता है, और माता की वाणी धर्म परिपूर्ण है। इसीलिए अगर धर्म ना हो ना तो हम अपने पिता तक को ना पहचान पाए।
जाते जाते एक सवाल करूंगी, आज की राजनीति, आज की सरकार और खास करके प्रधानमंत्री मोदी को कैसे देखती हैं आप?
प्रधानमंत्री जी ने भारत के जनमानस के मन को छुआ है। प्रधानमंत्री जी ने अगर कोई चूल्हे चौके में आंखों को धुंधियाती हुई, धुंधला पड़े हुए और उसको बुझते हुए देखा तो फिर कोशिश की कि वो धुआं धुसरित आंखें ना हों। मोदी जी ने निश्चित किया कि इस राष्ट्र का विकास होना चाहिए, यहाँ भव्यता आनी चाहिए। फिर भव्यता के कारण विकास का बड़ा वातावरण बना। लेकिन जब वो केदारनाथ चले जाते हैं, काशी चले जाते हैं, या अयोध्या में रामलला के सामने भूमि पूजन के समय दंडवत प्रणाम करते हैं, तो ये निश्चित करते हैं कि खाली भव्यता से ही सुखी नहीं होगे, उसमें दिव्यता चाहिए, और दिव्यता भगवान की भक्ति से आती है। तो मोदी जी ने जब निराहार रहकर नवरात्रों में जल पे रहकर पूरे विश्व का भ्रमण कर दिया, तो फिर वो समझ गया सारा विश्व के तप और त्याग में कितनी बड़ी सामर्थ्य होती है। इसलिए उनके इरादे अच्छे हैं। बहुत सारी बहुत सारी बातें किसी को पसंद नहीं आती, वो तो राजनीति में ये सब चलता है। लेकिन मैं सोचती हूँ कि जब काशी कॉरिडोर में हम मैं गई थी और उसके बाद जब उसका लोकार्पण होगा था, भूमि पूजन अयोध्या का, केदारनाथ में जब भी कभी मोदी जी को देखो तो लगता है कि माँ भारती की पीड़ा को, वेदना को समझने वाला पुत्र है नरेंद्र मोदी। बाकी तो सब अपनी अपनी आंखों से, अपने अपने दृष्टिकोण से, अपने अपने तौर तरीकों से देखा जा सकता है। लोगों को कुछ राजनीति भी लगती है, लेकिन मैं पल्लवी ये कहूंगी कि अगर सनातन का अपमान करके कोई राजनीति कर रहा है, लेकिन कोई सनातन का पोषण करके राजनीति भी कर रहा हो, तो संतों के आशीर्वाद तो उसी पे बरसने वाले हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया News24 से बात करने के लिए और बहुत बहुत शुभकामना। जिस तरीके से प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है और भव्यता के साथ होने जा रही है, उसके लिए आपको बहुत शुभकामनाएं हैं। तो रामलला की प्राण प्रतिष्ठा भव्यता के साथ ही इस बात को भी कहेगा कि संत सनातन और हिंदुत्व का एक विजय प्रतीक है। साथ ही साथ ये भी होगा कि इस भव्यता और इस बड़े समारोह का साक्षी पूरा विश्व होगा, जिसे इतिहास में दर्ज किया जाएगा। कैमरा पर्सन कलिकांत झा के साथ पल्लवी झा, वृंदावन।